ये पब्लिक है, ये सब जानती है। पब्लिक को आप कितना ही बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करें पर नहीं बना सकते। पब्लिक में कुछ लोग तो ऐसे हैं जो कि आपके जबरा फ़ैन होंगे और आपकी हर एक बात पे विश्वास कर लेंगे, लेकिन कुछ लोग अगर आपको फैमिली मानते हैं तो फैमिली के तरीके से ही आपकी फैमिली को भी देखेंगे, और अगर आपकी फैमिली के बारे में आप कुछ गलत बोलेंगे तो आपको सुनना भी पड़ेगा। नमस्ते, मैं हूं नताशा, स्वागत है आपका Niku Choudhary व्लॉग्स में। आज हम रिएक्शन देने जा रहे हैं sachinmanisha के बारे में। रिसेंटली उन्होंने अपनी एक वीडियो डाली है, ये पहली बार नहीं है जब किसी वीडियो में उन्होंने अपने माँ, मम्मी और पापा को टारगेट किया है या उनके लिए कुछ बोला है। आपको पता होगा इससे पहले भी उनकी दो तीन बार कंट्रोवर्सी हो चुकी है, और जो रिसेंटली उनकी कंट्रोवर्सी हुई थी उनके भाई की शादी के टाइम में हुई थी। भाई की शादी में कहा जा रहा था कि हमें जिम्मेदारी नहीं दी जा रही है, हमारे से पूछा नहीं जा रहा है, हमसे कुछ भी चीज़ पूछ कर नहीं की जा रही है, हम वहाँ पर अजनबियों की तरह बैठे हुए हैं, ये है वो है, हमें चीज़ें पसंद नहीं आ रही है, बहुत सारी चीज़ें बोली गई थी। और बाद में शादी में भी गए गए और सब कुछ चीज़ें सही भी हुई, लेकिन उससे पहले फैमिली की काफ़ी ज़्यादा धज्जियाँ उड़ा दी गई थी। उस वक्त भी हमने एक सवाल उठाया था कि क्या ये सही वक्त है ये सब चीज़ें करने का, भले ही वो सही है या गलत है, लेकिन इस वक्त उनके भाई की शादी है, वो ये सब चीज़ें कर रहे हैं, तो कहाँ तक ये चीज़ें जायज़ है। अभी भी कुछ ऐसा हुआ है। दरअसल सचिन, sachinmanisha गए हुए हैं घूमने के लिए, वही दूसरी तरफ उनका छोटा भाई जिनकी अभी कुछ टाइम पहले ही शादी हुई है, वो भी अपनी वाइफ को लेके घूमने के लिए गया हुआ है। और इनके घर में चल रहा है कुछ कंस्ट्रक्शन का वर्क जो कि इनके मम्मी पापा करवा रहे हैं। मम्मी पापा वहाँ पर काम में हैं और बाकी सब घूम रहे हैं। तो पब्लिक जो है वो भैया देख रही है, पब्लिक ने भी मम्मी पापा को उनको ये कमेंट्स कर दिए कि आपकी बहुएं घूम रही है, रेस्पॉन्सिबल नहीं है, सब चीज़ें हैं और बेटे आपके घूम रहे हैं, आपकी चिंता नहीं है। तो इसी बीच में कुछ उनके मम्मी पापा की तरफ से भी कुछ स्टेटमेंट आया होगा कि भाई हम लोग घूमने नहीं जा सकते क्योंकि हमारे ऊपर जिम्मेदारियां हैं या फिर काम बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से लोगों ने ये बोलना शुरू कर दिया कि इस वक्त आपके बेटा बहू को यहाँ होना चाहिए था। इस पर क्लैरिफिकेशन देते हुए सचिन ने बात को कोई और ही घुमा दिया। मतलब लॉजिकल बात मुझे समझ में नहीं आई कि क-, सचिन किस लॉजिक से वो बात कर रहे थे। सचिन का कहना यह है कि मम्मी पापा को इसलिए प्रॉब्लम हुई है क्योंकि मैं, हम अपनी वाइफ को लेके निकले हैं, अगर वाइफ ना होती साथ में तो मम्मी पापा को प्रॉब्लम ना होती। यानी कहीं ना कहीं सचिन ने अपने फेवर में ये चीज़ें वो बोलते हैं ना कि एक बहू पर अत्याचार या बहू के लिए अलग सोच रखने वाला, इस तरीके का अपना बनाने की कोशिश, माँ बाप को बनाने की कोशिश, इस तरीके से दिखाने की कोशिश वहाँ पर कर रहे हैं, जो कि ऐसा कुछ लॉजिकल था नहीं उनकी तरफ से जो उन्होंने बात बोली है। अरे भाई देखो, अगर आप, आप बोल रहे हैं कि मैं तो अपने सारे घर का काम भी संभालता हूँ, मेरे घर में भी काम चल रहा है, मेरा स्कूल है उसका भी मैं काम संभालता हूँ, और ये है वो है, मैं बाहर आके भी सब कुछ कर रहा है, मतलब मुझे उनकी वीडियो में कोई भी एक भी लॉजिक समझ में नहीं आया किस तरीके से मैं क्लियर करती हूँ सब बातें।
पहला तो आपकी और आपकी फादर की और मदर की एज में बहुत ज़्यादा अंतर है। जब माँ बाप जो होते हैं वो स्टार्टिंग से काम करते हैं, जब बच्चे छोटे होते हैं तब से स्टार्टिंग से काम करना शुरू कर देते हैं। आप घूम फिर रहे हो, वो शायद इतने घूमे फिरे भी नहीं होंगे, वो चीज़ें एक अलग है। आपकी जिम्मेदारी उठाई, आपको बड़ा, बड़ा करा, सब कुछ करा। तो अगर माँ बाप ये उम्मीद रख रहे हैं कि भाई जब उन्हें काम की ज़रूरत है, काम है, तो उनका, उनकी एज भी बढ़ती जा रही है, तो बच्चे वो चीज़ें करें, बच्चे वो काम करें, तो वो उम्मीद कहाँ से गलत हो गई। एज फैक्टर बहुत बड़ी चीज़ होती है किसी इंसान की लाइफ में। हर एक चीज़ में, हर एक उम्र में वो लोग अगर काम में लगे रहेंगे तो क्या उनकी अपनी लाइफ, अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस हर चीज़ के लिए कर दिया, क्या उनको भी इतनी उम्मीद रखना गलत है अगर वो उम्मीद रख रहे हैं? पहली बात ये। दूसरी बात ये, बहू या बेटे की वहाँ कहीं बात ही नहीं आई क्योंकि उन्होंने ऐसा कुछ कहा नहीं है जो चीज़ें देखी गई है। और ये चीज़ें देखी भी गई है कि जो उन, आपकी जो मदर है वो हमेशा काम करती हुई अपनी बहुओं के साथ में नज़र आती है, देखी जाती है, तो ऐसा भी नहीं लगता कि भाई वो सिर्फ बहुओं से काम करवाती होगी। काफ़ी ज़्यादा आज़ादी आपको दी हुई है बहुओं को भी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता कि भाई उनको आज़ादी नहीं है या फिर किसी चीज़ की उनको ऊपर प्रेशर डाला जाता है जैसे कि आपने दिखाया है। तीसरी बात यह है, हर एक का काम करने का तरीका अलग होता है। सो हो, हो सकता है आप फ़ोन पर हैंडल कर लेते हो, आपको वो सेटिस्फैक्शन लगता है उससे, लेकिन आपके पापा की सोच अलग होगी, उनका अपने हाथ से काम करवाना है, अपने सामने काम करवाना उनको ज़्यादा अच्छा लगता होगा, ज़्यादा सेटिस्फाई होते होंगे, तो वो इस तरीके से काम करवाएंगे। तो हर एक का तरीका अलग होता है। आपने कहा कि मुझे अपने चैनल पर कुछ अलग करना था कि घूमना फिरने का, इस तरीके का हम व्लॉगिंग करना चाहते थे, इस वजह से हमारे व्यू डाउन हो रहे हैं, आप लोग चिंता ना करें, ये ना करें। भाई पब्लिक आपके लिए चिंता कर रही है, पब्लिक को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा उस चीज़ से कि आपके व्यूज डाउन हो रहे हैं, कुछ हो रहे हैं। आपने कहा कि बहू सास बहू के झगड़े देखना चाहते हैं, ये देखना चाहते हैं, तो क्या इसी वजह से आपने अभी ये वीडियो डाली है कि जिस तरह की आप कंट्रोवर्सी वाली वीडियो डाले, आपके व्यूज़ आए, फिर लोगों को पता चले जो आपको देख भी नहीं रहे, ओ ये दोनों तो घूमने के लिए गए हैं, वो है, वाओ। ऐसा कुछ भी नहीं है कि लोग यहाँ पर ट्रैवलिंग लोग पसंद नहीं करते और सास बहू के झगड़े ज़्यादा पसंद करते हैं, ये बिल्कुल भी कहीं तक भी सच नहीं है। लोगों को अपनी लाइफ में इंजॉयमेंट भी चाहिए और जो सास बहू के झगड़े हैं ना, तो आप, आपसे ज़्यादा अच्छा कंट्रोवर्शियल अदर चैनल्स दे रहे हैं, उस पर वो लोग देख सकते हैं। तो पब्लिक को अगर आपकी वो जो घूमने वाली वीडियोज़ अगर पसंद नहीं आ रही होगी तो नहीं देख रहे होंगे। वो पब्लिक की प्रॉब्लम नहीं है, वो आपकी प्रॉब्लम है। और अगर पब्लिक जो आपको पसंद करती है वो इस चीज़ के लिए थोड़ी चिंतित हो रही है कि भाई व्यूज़ क्यों डाउन हो रहे हैं, आपसे पूछ रही है, तो आप पब्लिक को ही ऊपर से कह रहे हैं कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि व्यूज़ डाउन हो रहे हैं, नहीं मैं एक्सपेरिमेंट करना है, लोगों को ये देखना है वो देखना है। अच्छा, तो आपको लोगों को ये देखना है, तो इसी वजह से क्या कॉन्ट्रोवर्सी क्रिएट की जाती है बार बार।
मतलब एक तो आपकी पब्लिक आपकी चिंता करे, ऊपर से आप पब्लिक को ही कहोगे भाई चिंता मत करो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा मुझे। मतलब यह है कि आपको अपनी पब्लिक से प्यार नहीं, आपने कहा मुझे पेमेंट तो इतनी ही आ रही है जितनी जरूरत थी, यानी कि आपको, आप जो बोलते हैं कि पब्लिक से अटैचमेंट है, हमारी पब्लिक है, ये है वो है, नहीं, फिर आपको पैसे से मतलब है। अगर आप अपनी पब्लिक को बांध के नहीं रखना चाहते, आप नहीं चाहते कि आप पब्लिक आपको देखे, आपको पसंद करे, आप जो चीज़ें कर रहे हो उनको इंजॉय करे, तो आपको वो चीज़ें आपको नहीं समझ में आ रही है, लेकिन आपके पैसे कम नहीं हो रहे हैं, वो चीज़ें आपको समझ में आ रही है। तो भाई जो पब्लिक कह रही है वो आपके लिए कह रही है कि आपके व्यूज़ डाउन हो रहे हैं, आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि हो सकता है आपके ट्रैवलिंग व्लॉग में लोग इंजॉय ना कर रहे हो, क्योंकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि ट्रैवलिंग व्लॉग चलते नहीं हैं। ऐसा जब भी कोई व्लॉगर घूमने जाता है यार, उनके ट्रैवलिंग व्लॉग काफ़ी ज़्यादा चलते हैं, आप किसी के भी देख लीजिए चलते हैं। तो ये आपकी सोच है कि लोगों को सास बहू का ड्रामा पसंद आता है या कुछ भी है, आप अपनी पब्लिक को बांध के नहीं रख पा रहे हो। और आपने जो बीच में कंट्रोवर्शियल वीडियो अपने माँ बाप को सीधा टारगेट कर दिया है, क्या आप हमेशा यही दिखाना चाहते हैं कि आपके माँ बाप जो है सिर्फ लड़कों को आगे करते हैं, कभी ये बोलते हैं कि नहीं भाई छोटे भाई को ज़्यादा किया जाता है, मुझे ज़्यादा नहीं किया जाता, फिर आपकी सोच बदल जाती है, अरे नहीं भाई छोटे भाई को भी नहीं कर रहे हैं, बहुओं को ही नहीं करते, ये तो सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं। तो आप ना अपने सिर्फ माँ बाप को गलत ठहराने के लिए हमेशा वीडियोज़ बनाना शुरू कर दिया है। कंट्रोवर्सी, आपकी कंट्रोवर्सी शुरू आपके माँ बाप से होती है और ख़त्म भी वहीं पर हो जाती है, फिर थोड़े दिनों में सब कुछ सही हो जाता है। तो थोड़ा सा लॉजिकल वीडियोस बना लीजिए, थोड़ा सा ऐसा तो कर लीजिए, कम से कम हर चीज़ में माँ बाप को हेट दिलवाना, और वो चीज़ आप कमेंट सेक्शन में समझ सकते हैं कि लोग वो समझ रहे हैं कि आपके माँ बाप क्या कहना चाह रहे हैं, आपके माँ बाप क्या सोच रहे हैं, क्या सोच रखते हैं, क्या आपको समझाना चाह रहे हैं, लोग वो समझ रहे हैं, आपकी पब्लिक वो समझ रही है। आपके कमेंट सेक्शन आप चेक कीजिए, लेकिन आप ही वो चीज़ें समझने के लिए तैयार नहीं है कि आपकी पब्लिक क्या आपको समझाना चाह रही है। आप ही गलत वहाँ पर साबित हो रहे हैं, क्योंकि आपके कमेंट सेक्शन में आप लोग आपको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, वहाँ पे आपके आधे से ज़्यादा पब्लिक आपके माँ बाप को सपोर्ट कर रही है। वो पब्लिक जिसने आपको पहले बहुत सपोर्ट किया जब आपकी पहले कंट्रोवर्सी हुई थी, वो अगर आज माँ बाप को सही कह रही है ना, तो वो चीज़ें आप अगर अपने कमेंट सेक्शन को ध्यान से पढ़ के समझने की कोशिश करेंगे ना, तो आपको बहुत चीज़ें समझ में आ जाएगी कि अगर आपके माँ बाप आपसे कोई उम्मीद रख रहे हैं, वो इसलिए नहीं रख रहे हैं कि बहू ही ये काम करेगी या बेटा ही ये काम, वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनकी उम्र हो चुकी है, उनको उम्मीद है, और वो हर माँ बाप को होती है। जब आगे जाके आप माँ बाप बनेंगे आपको भी वो उम्मीद होगी। तो ये चीज़ें थोड़ी समझने वाली है। हर चीज़ में बचपना करना या हर चीज़ में माँ बाप को गलत दिखाना, ये बिल्कुल गलत है यार। तो चलिए हम करते हैं वीडियो को एंड, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.